प्रेसेंट टीचर हेलो चैंपियन्स आज हम लोग चैप्टर वन नंपर्स प्रो जीरो तु टेन में नेक्स्ट टॉपिक स्टुडी करेंगे नेक्स्ट टॉपिक क्या है स्टेंस स्मालेस्ट टू बीगेस्ट इसको क्या खा जाता है एसेंडिंग ओडर स्टेंस स्मालेस्ट टू बीगेस्ट बीगेस्ट क्या होता है स्मालेस्ट क्या होता है छोटा एंड बीग मीज़ क्या होता है बरा स्मालेस्ट बीग मीज़ बरा स्टेंस इसमालेस्ट टू बीगेस्ट का मतलब हुआ कि छोटे से कहा जाना है बले की तरफ जाना है it means small do कि धर जाना है बीग जाना है तो इसको एक और लेट से कहा जाता है क्या नब है इसका ascending order it means इसको अब लोग ascending order भी करते हैं इसमें भी क्या कहा जाता है अब चलिए एक एक्टिविटिटिट से बताओगे कि क्या है यह पहले यह बताओ कि यह क्या है यह है रिंग क्या है रिंग और यह क्या इसके यह भी रिंग है then how many rings in my hands means students how many rings in my hand कितने रिंग दिख रहे यहां पे there are four rings in my hand one two three four it is green color it is pink color it is red color and it is yellow color it means students यह total क्या रिंग दिया हुगा है इस रिंग से आपको क्या करना है यह रिंग को आपको औरेंज करना है किस में तो smallest to biggest it means पहले मुलोग क्या लेगा students इस रिंग में से हम लोग लेंगे small ring it means small ring को और से दिख रहा है green color का जो रिंग है वो सबसे small दिख रहा है it means यह क्या होगा पहले राइट होगा means पहले इसको प्लोग सोग करेंगे फिर इससे जो थोरा सा bigger होगा इस रिंग में से उसको प्लोग क्या करेंगे इसके just after me write करेंगे it means कौन सा ring इससे bigger दिख रहा है red color का रिंग इसको क्या करेंगे इसको भी आप लोग लेंगे अब two ring यहां बचा होगा है अब सब्सक्राइब बताओ कि इस red वाले ring से bigger कौन सा ring दिख रहा है तो इस red वाले ring से bigger दिख रहा है मुझे pink color का ring तो हम लोग कौन सा लेगा stick pink color का ring लेगे it means stick यह हो गया और इसके बार उनोग क्याल लई सकते है stick यहां पर ले सकते हैं इसके बाद क्या ले सकते हैं तो यह तो एक बचा होगा है that resistance हमारा arrange कैसे होगा यहां पर rings तो हम लोग ऐसे इस ring को arrange कर दिए अब बताब यह जो rings यहां पर हुगा यह क्या हुगा small से चलने वाले थे small से यहां पर हम लोग और रिंग को arrange किये small के पास के small से bigger लिए ring फिर उससे bigger लिए फिर सबसे biggest आगया जो इतनी सटेंस इसको एक और ने जाना जाता है इसका एक और ने प्यार है वो है S&E order understood आप से बताओगे कि यह क्या है यह क्या है यह क्या है तो यह है आपका इसमें टॉफी है आनियत है और यह क्या है यह है यह है पोटेटो इतमें से स्टेंट यह हम लोग 3 objects लिए हैं अब इस objects को क्या करना है smallest to biggest arrange करना है मेरे हैं तो इस स्टेंट यह बता कि सबसे पहले किसको लेंगे small object जो होगा उसको हम लोग लेंगे तो इसमें सबसे small पॉंसर दिख रहा है सबसे small क्या है तो पहले हम लोग फिसको लेंगे तोफी को ले लेंगे अब हम लोग क्या करेंगाlements के इस two objects में इससे bigger कॉन से दिख रहा है तोफी से bigger नी तो सबसे biggest दिख रहा है इत्स्थ क्या है onion जो है इससे bigger दिख रहा है तो पौड़ी से फीगर क्या जाए अनियन और अनियन से क्या होगा अनियन से बिगर होगा यहां पे पोटाइटोज हुम लोग स्मॉल से चलें स्मॉल से बिगर लिए और बिगर से ऐसे ल क्थी अवजिक्ट में लुसक्य खयार है तो ऐसे पर ऐस्माल आया हैं फिर क्या है कि इसे si agra है ढख़ब एघ Maison ुर। सबसे उगला 번 शर्च करेंगें दो ten श्रॉसास क्या क्या करेंगे ऐसे डिन उर्च करेंगे अब आप बतागे कि यह जो question दिया हुआ है इसमें करना क्या है तो हम लोगों को इसमें यह tree है और tree के अंदर में बहुत सारा numbers डाइट किया हुआ है अब इस numbers को क्या करना है? Smalls तो biggest आपको arrange करना है means ascending order में arrange कर देना means उसको आपको सजार देना है तो यहां पे strength यह tree से निकालना है यह number को और यहां पर write करना है चलिए इसमें find out करते हैं कि सबसे small पॉन से दिख रहा है counting में सबसे 5 numbers में से पहले पहुन आएगा तो कॉन से आएगा? फाज़ग रोग यहां पर क्या है? 2 है हम लोग किसको लेगे strength? 2 को पहले लेगे क्यों? क्योंकि 3 इससे bigger है, 8 पी bigger है, 7 पी bigger है, 5 पी bigger है तो हम लोग क्यों से लेगे? 2 लेके, यहां पर क्या राइट करेंगे? 2 understood अब यह तो हम लोग ले चुके हैं अब क्या बचा 4 numbers बच गया है इस 4 number में से 2 से मुझे bigger चाहिए 2 से bigger is counting, इस number में से कौन सा आएगा? 2 से bigger आएगा? 3 तो हम लोग किसको राइट करेंगे? 3 को, understood? अब यह भी राइच होगा, यह भी राइच होगा अब 3 से bigger कौन है इसमे? 3 से bigger है, थोड़ा सा बड़ा कौन है तो इससे just बड़ा कौन सा number है? वो है, 7 एट तो सबसे ज्यादा बड़ा दिख रहा अब लोग कौन सा राइट करेंगे? 5 नमबर को राइट करेंगे अब यह भी हो गया, यह भी हो गया, यह भी हो गया, बचा क्या? 2 नमबर, 7 और 8 तो 5 से यहाँ पे just bigger number कौन सा दिख रहा है? just bigger number दिख रहा है यहाँ पे 8 और 7 में bigger कौन सा दिख रहा है? यह होगा, आपका 5 से just bigger है तो इसको right कर देंगे और यहाँ यह भी right हो गया, यह 4 नमबर सा दिख रहा है बचा क्या है? तो 8 क्या राइट करेंगे student? यहाँ पे? यहाँ पे 8 राइट कर देंगे अब इसके हम लोग smallest to biggest यहाँ पे number को arrange कर दिए है इसके 2, 2 से bigger क्या है? 3, 3 से bigger क्या है? 5 और 5 से bigger क्या है? 7 और 7 से biggest क्या है? तो 8, इसके 3 में सबसे biggest number क्या था? 8 और सबसे smallest number क्या था? 2 हम लोग इसको क्या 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 है? तो smallest से biggest की तरफ arrange क्या है इसको क्या क्या रहते है? S&T, order क्या arrange क्या है understood? आपो लोग next question देखे कि क्या है? इसमें भी चीज है और 3 के अंदर में बहुत सारा क्या है? number 8 क्या होगा है इसको भी smallest to biggest आपको arrange करना है चलिए arrange करते हैं क्या है? यहाँ आपे final करो सबसे smallest क्या है? सबसे smallest है 1 किसको राइप करेंगे? 1 को पहले राइप करेंगे अब 1 से bigger one देख्राइप final करेंगे यह तो लोग राइप कर चुके है बज़ा क्या है? इससे bigger चाहिए biggest नहीं चाहिए सबसे बड़ा नहीं चाहिए मुझे इससे थोरा से बड़ा चाहिए इतमिस just bigger number कौन सा मिलेगा मुझे इसके बाद? यहाँ पर क्या है? यहाँ पर 3 हम लोग 3 को राइप करेंगे यहाँ पर 3 को राइप कर दिए अब 3 और 1 हो जुका है अब 3 से just bigger number कौन सा मिलेगा? just bigger number यह 8 है 9 है और यहाँ 5 है इस bigger कर दिए इससे just bigger तुरंत बड़ा कौन सा नहीं मिलेगा? तो मिलेगा 5 किसको राइप करेंगे? यहाँ पर 5 को राइप कर दिए understood? अब यह भी हो गया है अब बचा क्या? 9 और 8 तो 5 का just bigger number कौन सा आएगा? तुरंत बड़ा number कौन सा मिलेगा? just bigger number आएगा? 8 क्या राइप करेंगे? 8 अब से यहाँ पी क्या है? यहाँ है यह भी राइप हो गया है बचा क्या है? बचा है शिर्फ 9 तो किसको राइप करेंगे? शिर्फ 9 बचा है तो सबसे biggest number यहाँ पर आगया आपका 9 और सबसे smallest number आगया यहाँ पर 1 इत्मिस शिर्फ हम लोग smallest तो biggest number को arrange किये हैं इसको क्या कहते? इसको कहा जाता है? ascending order understood? यहाँ पर 1 से bigger क्या मिला? 3 5 8 biggest क्या मिला? 9 इत्मिस 9 सबसे biggest हुआ और 1 सबसे smallest हुआ understood? मेरा last question यहाँ पर क्या है? क्या है? यह भी 3 है और 3 के अंदर में क्या है? सबसें यहाँ पर number right क्या हुआ है अब इसमें क्या करेंगे? सबसे smallest number क्या है? 4, 7, 9, 2, 6 इसमें सबसे smallest क्या है? सबसे smallest है 2 कौन सा राट करेंगे? 2 सबसे smallest है वी सबसे छोटा है 4 number में से अब इसमें यहाँ पर 2 से just bigger number क्या है? 9 है, 7 है 6 है, 4 है 4 जो है just bigger number है तो कौन सा राट होगा? 4 राट होगा understood? अब क्या होगा? यह 2 राट होगया 4 तो राट होगया अब यहाँ बज़ा है 6, 7, 9 अब 4 का just bigger number कौन सा राट होगा? 4 का just bigger इसमें से आएगा 7, 7 से पर smaller है यहाँ पर 6 जो है 4 से bigger है और 7 से smaller है इसमें कौन सा राट होगा? तो यहाँ पर आपका 6 राट होगा क्या राट करेंगे? 6 understood? अब यह भी राट होगा इसमें 7 और 9 बज़ा है तो 6 का just bigger number कौन सा राट हैगा? इसमें 2 में से 9 सबसे की कैस तिक राट है? इसमें कौन सा राट हैगा? 7 आएगा किसको राट करेंगे? 7 को understood? अब इसको में राट कर दिये बज़ा कैस में 9 तो 9 सबसे लास में चला जाएगा क्योंकि उससे पहले अतर सारे नमबर सुनों कि हमके राट कर चुके हैं इसमें सबसेंगे हम लोग इसको smallest to biggest number को arrange कर लिये यहाँ पर 2, 2 से क्या है bigger 4, 4 से bigger क्या आया है 6 और 6 से bigger क्या आया है 7 और सबसे biggest number क्या में रिला तो 9 2 क्या में सबसे smallest number मिला और 9 सबसे biggest number मिला understood? तो यह question is smallest to biggest कैसे number को arrange किया जाता है यह हम लोग study किये है ऐसे ही step आप different different number एक जगब पर राट करोगे और उसको एक सही PMA smallest to biggest arrange करोगे okay students thank you